Hello what's up guys my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. जी हाँ गाइस, तो आज है हमारा थर्टीएथ डे एंड बताना चाहूँगा कि अभी तक अगर आपने बाकी की जो चैलेंजेस है उसको टैकल लिया, उसको प्रैक्टिस नहीं किए, तो गाइस जब भी आपको फ्री टाइम मिले जरूर प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि ये आप ही के लिए ही है। एंड अगर कहीं पे कुछ प्रॉब्लम आता है, कुछ समझ में नहीं आता है, डोंट वरी, मैं already world best JavaScript course part one, part two and then e commerce website complete बना चुका हूँ, तो एंड देन आप उसको भी प्रैक्टिस कर सकते हो, आपको मजा आ जाएगा। ठीक है, सो गाइस हमारा इस वीडियो का like target only hundred likes, please like कर दीजिएगा, मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलने वाला है। तो मैंने जैसे कि कहा था गाइस, आज का वीडियो सच में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फाइनली अब हम डेट ऑब्जेक्ट के साथ खेलने वाले हैं। डेट बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है, बिलीव मी गाइस। तो guys we need to figure it out कि ये कैलकुलेट हम कैसे करते हैं। मतलब आपको दो डेट दी गई है, ये पहला डेट आपका, ये आपका दूसरा डेट। तो इस डेट और इस डेट के बीच में कितने डेज है, we have how many days, ठीक है, वो आपको फाइंड आउट करना है। अब आप ये सोचिए ये हम कैसे कर सकते हैं इन JavaScript. आप अपने हाथों में अगर गिन रहे हो या अगर आप कैलेंडर चेक कर रहे हो, डेट्स फाइन, बट JavaScript की दुनिया में अगर आपको इस तरीके से दो डेट्स दिए गए हो, उनके बीच में कितना डेज का डिफरेंस है, अगर आपको ये फाइंड आउट करना रहा तो आप कैसे कर सकते हो। तो सबसे पहले फिर से डेट, आई गेस मैंने JavaScript Advanced Course के पार्ट टू ये वाला जो वीडियो है मैंने गाइस इसमें बनाया हुआ है, इस वाले वीडियो, इसको आप प्लीज चेकआउट कीजिएगा। लिंक मैंने सबका नीचे दिया हुआ है, part one, part two and then e commerce website का सबका दी गई है, आप उसको चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। So yeah guys, this is your chance, pause the video right now and try it yourself. And I hope guys आपने जरूर प्रैक्टिस की होगी एंड आपने जो भी सोल्यूशन लिखा please let me know in the comment section, ठीक है। एंड ऑल राइट, तो देख लीजिए कैसे हम कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो ये कि आपको डेट्स जो ऑब्जेक्ट है उसमें मेथड्स कौन से है, उसकी क्या प्रॉपर्टीज है, ये आपको समझना जरूरी है सबसे पहले तो, एल्स आप कर ही नहीं पाओगे फिर। So it's calculate days between days, zoom कर देता हूँ आप लोगों के लिए, है ना, ये इस तरीके से। चलो ठीक है, we have total two days, तो एक मैं डी वन कर देता हूँ, दूसरे को डी टू कर देता हूँ, डे वन एंड ओके, यहाँ पे गड़बड़ हो रखा है, ठीक है। चलो अभी मेरे पास दो डेट आ गए, ठीक है। अभी सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको सिंपल बताता हूँ, when it, uh, whenever it comes to dates, है ना, तो हम डेट्स को कैसे क्रिएट कर सकते हैं। वी हैव वन ऑब्जेक्ट, तो, uh, मैं सिंपल चल देता हूँ, लेट्स से डे, uh, करंट डे या डेट जो भी आप लिख दो यार, है ना, करंट, uh, डेट कर देता हूँ मैं। चलो new constructor and then date object को आपको इस तरीके से हिट करना है, ठीक है। अगर ये आप करते हो console dot log and then current date अगर आप लिखते हो तो एटलीस्ट आपको देखो ये जो टाइम अभी दिख रहा है 2024 5 एंड देन 3, आज 3 तारीख है, पांचवा महीना है 2024 है। एंड अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो, हालांकि बना तो मैं ग्यारह बज के बारह मिनट है नीचे, बट यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है टाइम फाइव फोर्टी टू थर्टी फोर कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये क्या है कि गाइस ये आपका, चलो ठीक है, कहीं ना कहीं ये अपने को जो एकदम स्टैंडर्ड टाइम वो दे रहा है, ठीक है। अगर आपको लोकल टाइम चाहिए होगा To local date string कुछ इस तरीके से है, ठीक है। इसके मैंने कहा ना अगर आपको मेथड्स नहीं आता होगा तो गाइस आपके लिए फिर मुश्किल है। ये बता रहा है कि फंक्शन जब भी इस तरीके से इट मीन्स आपने फंक्शन को कॉल नहीं किया, आपको कॉल करना रहता तभी आता आउटपुट फिर। तो बराबर मुझे आ गया, it's like five three twenty twenty four, ठीक है। ऑल राइट, ये तो हमें पहले भी आ रहा था, बट अब एक प्रॉपर फॉर्मेट में मुझे आ रहा है कि आज जो है ये आ, आज कितना तारीख है by the way. Okay, so यहाँ पे एक चीज़ बस ध्यान में रखना कि फाइव जो है ना वो अपना डे नहीं है, it's a month basically, foreign में अमेरिकन में ऐसे ही चलता है। And instead of this date आप यहाँ पे टाइम के साथ भी खेल सकते थे। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, इसको रन करता हूँ, तब आप देख लीजिए ग्यारह बज के तेरह minute and then forty six second. अब मैं एक और बार करूँगा तो फोर्टी सिक्स से वो बढ़ के फिफ्टी वन हो गया। तब आपको पता चल गया कि हम कैसे डेट के साथ खेल सकते हैं, हम कैसे आज का डेट पता लगा सकते हैं, एंड जो मेरा करंट टाइम है उसको मैं कैसे पता लगा सकता हूँ। अभी जिनको भी बिल्कुल भी आइडिया नहीं है ये न्यू डेट क्यों लिख दिया भाई, अरे ऊपर से कहाँ से आ गए ये दुनिया के ऐसे मेथड्स, तो क्लियर कट बोल रहा हूँ फिर से one more time, you know आप इसको बुरा मत मानिए, बट आपको प्लीज़ पहले जो बेसिक्स है उसको समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आप भी अगर ये सोचते हो मैं एक प्रोजेक्ट बनाते बनाते मैं कुछ सीख लूँगा या मैं ये जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करते करते सीखूंगा, तो भाई नहीं होता फिर वो वो फिर आप उतना ही सीखोगे जितना आपको इस प्रॉब्लम में यूज़ हो रहा है, उसके ऊपर ना नीचे कुछ नहीं आने वाला फिर आपको कभी, ठीक है। इसलिए एक बार बेसिक सीखना जरूरी। चलो ठीक है, ये तो मैंने जस्ट आपको दिखाया। अब यहाँ पे मुझे बस क्या करना है ना, मुझे अभी का करंट डेट नहीं चाहिए, we have already our date mentions over here, तो मैं यहाँ पे डी वन कर देता हूँ। दिस इज द ब्यूटी, अगर आप उसमें एक आर्गूमेंट ऐड कर देते हो देन वो जो डेट है वही डेट हमें मिलने वाला है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे करंट डेट ना लिख के मैं डेट वन कर देता हूँ, यहाँ पे लेट डेट टू कर देता हूँ, ठीक है। एंड सेम वही फॉर्मेट मैं चलूँगा एंड डेट टू पास कर दूंगा। चलो ठीक है, अब देखो मेरे पास डेट आ गया है, मेरे पास दूसरा डेट भी आ गया है। मैं पता बहुत ईजिली एक चीज़ कर सकता हूँ, JavaScript की दुनिया में एक रूल है whenever it comes to date, जब भी आप दो डेट को माइनस करते हो आपको वो आउटपुट दे देता है। हमें वही चाहिए, हमें दो डेट के बीच का डिफरेंसेस चाहिए था, राइट। तो मैं क्या कर देता हूँ, लेट डिफ डिफरेंस लिख देता हूँ and will be equal to it will be like date, obviously date two minus date one, ठीक है, ये मैंने कर दिया। ऑल राइट, अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको मैं रन करता हूँ तो आ, मुझे क्या दिखाई दे रहा है, अनडिफाइंड दिखाई दे रहा है, इसलिए क्योंकि मैंने ना तो इस फंक्शन में कुछ रिटर्न की है और ना ही इस फंक्शन के अंदर मैं कुछ कंसोल करा रहा हूँ। So that's the reason why ये कंसोल डॉट लॉग इसका मुझे अनडिफाइंड आ गया। कोई नहीं, उसको रहने दो, इसको मैं फिर से हटाता हूँ। अब ये जो मैंने लेट डिप जो निकाला है उसको मैं आपको दिखाता हूँ कि उस पर आपको क्या आउटपुट मिल रहा है। तो गाइस जब भी आप दो डेट्स को माइनस करते हो वो आपको आ, एक टाइम देता है इन मिली सेकेंड्स। तो ये जो भी आपको दिख रहा है वो एक मिली सेकेंड्स में दिख रहा है। तो जब जब मैं जितना भी इसको रन करूंगा like the value will be always same, क्योंकि ये जो दो डेट्स है वो दोनों कांस्टेंट है।
टाइम होता तो ऑब्वियसली इंक्रीज हो रहा होता, ठीक है। तो इसको मैं हटा देता हूँ। अब, अब फिर से एक और बार, ये जो डेट आई मीन ये जो भी मुझे मिल रहा है ना, ये है टाइम इन मिली सेकेंड्स। क्या है ये? टाइम इन मिली सेकेंड्स। तो अब ये जो मिली सेकेंड्स है इसको अगर मुझे डे में कन्वर्ट करना हो तो मैं क्या करूं? आप समझ रहे हो? अगर मैं ये बोल दूं कि मेरे पास 24 घंटे है और मुझे इसको दिन में कन्वर्ट करना है तो एक दिन में कितना घंटा होता है? 24 होता है, राइट। मेरे पास 24 घंटे है एंड मैंने बोला कि आ, मुझे इसको डे में कन्वर्ट करके दो, तो एक दिन में कितने घंटे होते हैं? 24 ही होते हैं। सो अब 24 जो मेरे पास है डिवाइडेड बाय 24, क्योंकि एक दिन में इतना ही होता है, इक्वल टू 1, तो मतलब ये एक दिन में इतने घंटे होते हैं बोल के मुझे पता चल गया। उसी तरीके से I, now I have time in milliseconds, तो इस मिली सेकेंड को मुझे डे में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले देखो मैंने यहाँ पे हिंट भी दे रखा है आप लोगों के लिए, इसको मैं अभी फिलहाल हटाता हूँ, ठीक है। एक दिन में कितने घंटे होते हैं? 24 घंटे। अब ठीक है, अब एक घंटे में कितने मिनट्स होते हैं? 60 मिनट, चलो ठीक है। अब एक मिनट में कितने सेकंड्स होते हैं? 60 सेकंड्स, चलो ठीक है। अब एक सेकंड्स में कितने मिली सेकंड्स होते हैं? वो होते हैं इस तरीके से 1000 मिली सेकेंड्स, ठीक है। तो अब ये समझ लो 1000 मिली सेकेंड्स आपका एक, आ, एक सेकंड होता है। अब ये जो 60 सेकेंड्स आपका एक मिनट होता है। अब ये जो 60 मिनट्स है आपका एक घंटा, एंड देन 24 घंटा जो आपका एक दिन होता है, ठीक है। तो ये जो मैंने कैलकुलेट आई मीन इतना लंबा जो नंबर्स मैंने निकाले, ये जस्ट ये पता लगाने के लिए कि how many milliseconds in one day. अब मतलब ये कुछ तो 86,400 पता नहीं कुछ तो इतना जाता है, not 400, it's 86, I don't know जो भी है, बट कुछ वो ऐसी वैल्यू जाती है, ठीक है। तो ये आपको याद में रखना है ऑलवेज। सो नाउ मैं एक काम करूंगा, यहाँ पे ये जो भी डेट मुझे आ रहा है, समटाइम्स इट मे पॉसिबल कि नेगेटिव में भी वैल्यू आ जाए, तो वो रिस्क मुझे नहीं लेना है। एंड ऑलरेडी हमने मैथ ऑब्जेक्ट्स भी पढ़ा है मेरे उसमें, तो मैथ डॉट एब्सोल्यूट करके एक वैल्यू वो मैं लेने वाला हूँ। मैंने बहुत इन डेप्थ में इसको आपको पूरा ग्राफिक पीपीटी के साथ समझाया था, आप प्लीज चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। ऑलराइट, अब, अब बहुत ही ज़्यादा ईजी है। I just need to like return. तो guys simply you need to write div divided by brackets के अंदर यही बस। अब आपको 24 घंटे 60 मिनट 60 सेकेंड 1000 मिली सेकेंड्स, दिस इज इट। इतना अगर आप कर देते हो तो आपका काम हो गया। तो अब मैं अगर इसको रन करता हूँ तो you will see it's a 30 days. Obviously है ना, ये एक तारीख है एंड देन ये 31 तारीख है, इनके बीच में कितना दिन बाकी बचा, 30 बचा ना। अब लेट से ये 31 था, अब गाइस इसको ना मैं 5 कर देता हूँ एंड ये जो 5 जनवरी जो है ना, ये मेरा बर्थ डेट भी है बाय द वे, है ना। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। अब मैं इसको हटाता हूँ, let's see how many days. So it's a 26 perfect. 26 plus 5 अगर करोगे तो it will be your 31। तो देखा ना गाइस कितने, आ, प्यार से, कितने अच्छे तरीके से हमने ये फाइंड आउट किया कि अगर कोई भी दो डेट हमें मिलती है उसके बीच में कितना डेज का डिफरेंसेस है उसको हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आई रियली होप गाइस आज के दिन आपने कुछ नया जरूर सीखा होगा, कुछ नहीं बहुत कुछ सीखा होगा। एंड इस जगह ये वाला जो पार्ट है ना, इसको तो कभी मत भूलना आप।
ये हर जगह आप यूज़ कर सकते हो। कोई भी आपको डेट मिलता है, अगर आप directly as an argument pass कर देते हो तो आपको वही डेट एंड टाइम वो दे देता है, राइट। एल से आपको ऑलवेज नया डेट जो करंट डेट है वो मिल रहा होता है। सो या गाइस दिस इज इट। आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आएगा। गाइस वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। टारगेट हमारा सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड लाइक्स है यार, मतलब इतनी मेहनत करो, एक लाइक तो आप कर ही सकते हो ना, मुझे बहुत मोटिवेशन मिलेगा कसम से। कमेंट कर दीजिएगा। ये बाकी के इतने सारे प्लेलिस्ट में एवरी डे चाहे जैसा भी मेरा कंडीशन हो मैं वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए। प्लीज़ इसको प्रैक्टिस कीजिए, मुझे खुशी होगी। एंड ये JavaScript के जो वीडियोस है इसको जरूर चेकआउट कीजिएगा। बहुत जल्द रिएक्ट सीरीज आने वाला है, मैं नहीं चाहता आप वो सब ऑसम वीडियोस को मिस कीजिए, ठीक है। सो गाइस अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। एंड राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देता है, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। तो गाइस कल मिलते हैं अब, till then guys thank you so much, take care.